फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने ट्रांसड्यूसर के बारे में बात की थी। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ट्रांसड्यूसर बेसिकली होता क्या है, ट्रांसड्यूसर के एप्लीकेशंस क्या-क्या होते हैं इंडस्ट्रीज़ में, और इंडस्ट्रीज़ की ऐसी कौन सी रिक्वायरमेंट होती है जिसको फुलफिल करने के लिए हम लोगों को ट्रांसड्यूसर का यूज़ करना पड़ता है। तो ट्रांसड्यूसर के पर्पज़ क्या होते हैं, ये सब कुछ हमने पिछले वीडियो में देखा है। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा हो तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो को देखकर ट्रांसड्यूसर से रिलेटेड एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग आपकी डेवलप होगी। उस वीडियो में बहुत से व्यूअर्स ने मुझे कमेंट किया था कि ट्रांसड्यूसर और Sensor के बीच में बेसिक डिफरेंस क्या होता है, Sensor क्या होता है, ट्रांसड्यूसर क्या होता है और इन दोनों में हम डिफरेंशिएट कैसे कर सकते हैं, इस पर एक वीडियो बनाइए। तो आज के वीडियो में इन्हीं दो चीज़ों के डिफरेंस के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। दोस्तों, Sensor और ट्रांसड्यूसर इन दोनों में कंफ्यूजन इसलिए भी क्रिएट होता है क्योंकि ये दोनों ही फिजिकल डिवाइस है जो फिजिकल क्वांटिटीज़ को मेजर करने के यूज़ में आते हैं। अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि फिजिकल क्वांटिटीज़ का मतलब क्या होता है, तो पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि जैसे टेम्परेचर होता है, प्रेशर होता है, फ्लो होता है या किसी टैंक का लेवल होता है, ये सभी आपके फिजिकल क्वांटिटीज़ होते हैं। अगर आप प्रेशर मेजर करना चाहते हैं, किसी भी ऑयल का या किसी भी वाटर का फ्लो मेजर करना चाहते हैं, तो ये सारी जो क्वांटिटीज़ है इनको फिजिकल क्वांटिटीज़ कहा जाता है। अब जब भी हम लोग Sensor और ट्रांसड्यूसर के बारे में बात करते हैं तो Sensor भी फिजिकल क्वांटिटीज़ को ही कहीं ना कहीं सेंस कर रहा है, मेजर कर रहा है, और ट्रांसड्यूसर भी फिजिकल क्वांटिटीज़ से रिलेटेड ही अपनी वर्किंग कर रहा है। यही रीज़न है कि इसमें कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि भैया Sensor और ट्रांसड्यूसर इन दोनों में फिर क्या डिफरेंस है। तो देखिए दोस्तों, ट्रांसड्यूसर बेसिकली एक ऐसा डिवाइस है जो फिजिकल क्वांटिटीज़ को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने का काम करता है। फिजिकल क्वांटिटीज़ का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया कि जैसे प्रेशर होता है, फ्लो होता है, टेम्परेचर होता है, ये सभी फिजिकल क्वांटिटीज़ है। इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज़ को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने का काम जो डिवाइस करता है उसको हम लोग ट्रांसड्यूसर कहते हैं। अब अगर आपके माइंड में सवाल आ रहा हो कि फिजिकल क्वांटिटीज़ को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने की रिक्वायरमेंट ही क्यों है, तो पिछला वीडियो ज़रूर देखिएगा ट्रांसड्यूसर का, उसमें ये सभी सवालों को हमने कवर किया है। वहीं अगर हम लोग Sensor की बात करें तो Sensor बेसिकली एक सेंसिंग डिवाइस है। Sensor में कोई भी फिजिकल क्वांटिटीज़ को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट नहीं किया जाता। यही बेसिक डिफरेंस है Sensor और ट्रांसड्यूसर में कि Sensor में किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज़ को, चाहे वो प्रेशर हो चाहे वो टेम्परेचर हो, उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में हम कन्वर्ट नहीं कर रहे। वहीं अगर हम ट्रांसड्यूसर की बात करें तो ट्रांसड्यूसर में फिजिकल क्वांटिटीज़ को पहले इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है, उसके बाद उसको आगे की प्रोसेसिंग में भेजा जाता है।
इसलिए दोस्तों इंडस्ट्रीज में जो Sensor लगे रहते हैं उनका काम सिर्फ यही होता है कि वो फिजिकल क्वांटिटीज़ को सेंस करे। जैसे अगर हम लोग प्रेशर Sensor की बात करें तो जो प्रेशर सेंसर्स होते हैं ये बेसिकली प्रेशर को सेंस करते हैं और अगर उन Sensor के साथ आप एक डायल गेज लगा देते हैं तो वो कितना प्रेशर बिल्डअप हो रहा है वो आपको एनालॉग गेज में देखने को मिल जाएगा। जो एनालॉग मीटर्स आते हैं उसमें आपको ईजिली देखने को मिल जाएगा कि किसी भी लाइन में कितना प्रेशर डेवलप हो रहा है। लेकिन ये जो Sensor है ये इस प्रेशर को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट नहीं कर रहा, ये सिर्फ उस प्रेशर को सेंस कर रहा है और जितना प्रेशर वो सेंस कर रहा है उतना आपको डायल गेज में रिफ्लेक्शन के थ्रू देखने को मिल जाता है। वहीं अगर हम लोग ट्रांसड्यूसर की बात करें तो ट्रांसड्यूसर इसी प्रेशर को सबसे पहले तो सेंस करेगा, उसके बाद उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा और फिर उस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को आप ट्रांसमिट कर सकते हैं ताकि आपका जो कंट्रोल रूम है, आपका जो डीसीएस है, वहां आपको ये चीज़ देखने को मिल सके कि किसी भी लाइन में कितना प्रेशर है, किसी भी लाइन में अगर ऑयल फ्लो हो रहा है तो वो कितने रेट से फ्लो हो रहा है, किस प्रेशर से फ्लो हो रहा है, उस ऑयल का टेम्परेचर कितना है। ये सारी चीज़ें अगर आपको देखनी है तो सबसे पहले आपको इन फिजिकल क्वांटिटीज़ को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप उसको डीसीएस में ले सकते हैं। तो ये बेसिक डिफरेंस है Sensor और ट्रांसड्यूसर के बीच में। इसलिए दोस्तों जो Sensor होते हैं इनमें सिर्फ एक सेंसिंग एलिमेंट ही होता है। वहीं अगर हम लोग ट्रांसड्यूसर की बात करें तो ट्रांसड्यूसर में दो एलिमेंट होते हैं, एक तो सेंसिंग एलिमेंट होता है, दूसरा ट्रांसडक्शन एलिमेंट होता है। सेंसिंग एलिमेंट का काम होता है कि फिजिकल क्वांटिटीज़ को वो सेंस करे और ट्रांसडक्शन एलिमेंट का काम होता है कि जिस फिजिकल क्वांटिटीज़ को उसने सेंस किया है उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करे ताकि उस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को हम लोग ट्रांसमिट कर सकें और जो भी आपका कंट्रोल रूम है, डीसीएस है, वहां पर उन पैरामीटर्स को आप एक्चुअल में स्काडा में देख सकें। अब दोस्तों इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से इनकी एप्लीकेशंस के बारे में बात करें तो Sensor का सबसे कॉमन इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन होता है मोशन Sensor. ये जो पिक आप देख रहे हैं ये मोशन Sensor की है। इसका बेसिक काम होता है मोशन को सेंस करते रहना। देखिए कंट्रोल रूम में जो लोग बैठे हैं उनको ये चीज़ पता चलनी चाहिए कि साइट पर कोई चीज़ चल रही है या नहीं चल रही। इस चीज़ को एश्योर करने के लिए इंडस्ट्रीज में साइट पर मोशन Sensor लगाए जाते हैं। ये जो Sensor होते हैं ये मोशन को सेंस करने का काम करते हैं और उसका फीडबैक आपके डीसीएस में, आपके कंट्रोल रूम में भेज दिया जाता है, जिससे उनको ये पता चलता रहता है कि जो भी चीज़ साइट पर लगी है ये मोशन में है या ये मोशन में नहीं है। तो ये सबसे बेसिक एग्जाम्पल है Sensor का जो इंडस्ट्रीज में यूज़ किया जाता है। वहीं दोस्तों अगर हम लोग ट्रांसड्यूसर के एप्लीकेशंस की बात करें तो ट्रांसड्यूसर बेसिकली वहाँ यूज़ होता है जहाँ आपको इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज़ को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके डीसीएस में उनकी वैल्यू शो करनी हो। अगर मान लीजिए जो मैंने पिछले वीडियो में भी आपको एग्जाम्पल दिया कि एक ऑयल का टैंक है और ऑयल उसमें से अगर फ्लो हो रहा है, मैं ये चाहता हूं कि मेरा जो कंट्रोल रूम है उसमें मैं देख सकूं कि ऑयल कितने रेट से फ्लो हो रहा है, ऑयल कितने प्रेशर से फ्लो हो रहा है, ऑयल का टेम्परेचर क्या है। ये सारी चीज़ें अगर मुझे कंट्रोल रूम में अपने कंप्यूटर पर देखनी है तो इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज़ को, चाहे वो प्रेशर हो, फ्लो हो या टेम्परेचर हो, इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज़ को पहले मुझे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फिर इस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को मुझे ट्रांसमिट करवाना पड़ेगा ताकि ये सारी चीज़ें मैं डीसीएस में इजीली देख सकूं। तो ये दोस्तों कुछ बेसिक डिफरेंस थे Sensor और Transducer के बीच में। और भी कोई डिफरेंस अगर आपको पता हो तो मुझसे भी कमेंट बॉक्स में शेयर करिएगा। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.